हेलो स्टूडेंट्स, आज के लेक्चर में हम Comparative Politics के अप्रोचेस का अध्ययन करेंगे। We are going to study the approaches of Comparative Politics, यानी कि तुलनात्मक राजनीति के उपागमों का हम अध्ययन करने वाले हैं। इस लेक्चर के कंटेंट्स या इस लेक्चर में, इस प्रेजेंटेशन में हम जो चीज़ें पढ़ने वाले हैं वो इस प्रकार से हैं। मीनिंग ऑफ अप्रोच यानी कि उपागम का अर्थ, टाइप्स ऑफ अप्रोच यानी कि कितने प्रकार के उपागम हम राजनीति विज्ञान या तुलनात्मक राजनीति के अध्ययन के लिए इस्तेमाल करते हैं। What are the various types of approaches which are used to study comparative politics? What is the major, uh, what is the difference between major approaches? जितने भी उपागम बताए गए हैं उन सबके मध्य मुख्य अंतर क्या है? What are the traditional approaches? परंपरागत उपागम तुलनात्मक राजनीति के अध्ययन के कौन-कौन से हैं? And we are going to study about the modern approaches to the study of comparative politics, यानी कि हम तुलनात्मक राजनीति के अध्ययन के लिए अपनाए जाने वाले आधुनिक उपागमों का भी अवलोकन इस लेक्चर में करने वाले हैं। तो सबसे पहले हम देखेंगे कि उपागम का अर्थ क्या होता है। What is the meaning of approach? Approach is generally described as a way of looking at and then explaining a particular phenomena. उपागम का अर्थ है एक सिद्धांत को देखने और फिर बाद में उसे किस प्रकार से समझाया जाए, उस तरीके को हम उपागम कहते हैं। वर्नॉन वॉन डायक ने अप्रोच की एक डेफिनेशन दी है जो इस प्रकार से है। An approach consists of criteria of selection. वो उपागम क्या है? उपागम चयन का एक हमें आधार देता है, एक क्राइटेरिया देता है। Criteria employed in selecting the problem और क्वेश्चंस टू कंसिडर। ये हमें एक क्राइटेरिया, एक, एक आधार देता है कि हम किस प्रकार से अध्ययन की किसी प्रश्न या समस्या का चयन करें। And in selecting the data to bring to bear, और हम उस चुनौती को या उस समस्या को या उस प्रश्न को सुलझाने के लिए किस प्रकार की जानकारियों का संग्रह कर पाएंगे, किस प्रकार की जानकारियों का हम चयन करेंगे।
It consists it consists of standards of governing the inclusion and exclusion of questions and data. यदि इसे बिल्कुल एक छोटे से वाक्य में हम कहना चाहें तो ये कहा जा सकता है कि इसमें वो मानक होते हैं जो समस्या अथवा जानकारी के जानकारी को चुनने या छोड़ने में हमारी मदद करते हैं। वैसे तो बहुत सारी परिभाषाएँ या बहुत सारी डेफिनेशंस अप्रोचेस की अवेलेबल हैं, लेकिन जो मुझे सबसे ज़्यादा सारगर्भित, सबसे ज़्यादा कॉम्पैक्ट और ऑल इंक्लूसिव लगती है वो वर्नॉन वॉन डायक की है, इसलिए यहाँ पर मैंने उस डेफिनेशन को कोट किया है। तो हम बेसिकली जब Comparative Politics पढ़ते हैं या जब हम तुलनात्मक राजनीति का अध्ययन करते हैं तो तुलनात्मक राजनीति के अध्ययन के उपागमों को हम सबसे पहले परंपरागत एवं आधुनिक वर्गों में बांटते हैं। The first division is on the basis of traditional and modern. परंपरागत उपागमों में जो मुख्य उपागम गिने जाते हैं वे हैं फिलोसॉफिकल यानी कि दार्शनिक उपागम, दूसरा है हिस्टोरिकल यानी कि ऐतिहासिक उपागम, तीसरा है इंस्टीट्यूशनल यानी कि संस्थागत उपागम, चौथा है लीगल यानी कि न्यायिक उपागम। इसी प्रकार से जब हम आधुनिक उपागमों की या मॉडर्न अप्रोचेस की बात करते हैं तो हम उन्हें और आगे प्रकारों में बांट सकते हैं। पहला आता है सोशियोलॉजिकल यानी कि समाज समाजशास्त्रीय उपागम, दूसरा आता है साइकोलॉजिकल यानी कि मनोवैज्ञानिक उपागम, तीसरा है इकोनॉमिक यानी कि आर्थिक उपागम, चौथा है क्वांटिटेटिव यानी कि मूल्यात्मक या जिसे हम संख्यात्मक उपागम, सॉरी संख्यात्मक उपागम, पांचवा है सिस्टम्स अप्रोच यानी कि व्यवस्थावादी उपागम, छठा है सिमुलेशन यानी कि प्रतिक्रियावादी उपागम, सातवां है बिहेवियरल अप्रोच यानी कि व्यवहारवादी उपागम और अंतिम आता है मार्क्सियन अप्रोच यानी कि मार्क्सवादी उपागम। तो आइए हम इन सभी उपागमों का एक डिटेल स्टडी यानी कि एक विस्तृत अध्ययन करते हैं। सबसे पहले यदि हमें ट्रेडिशनल और मॉडर्न, जो मैंने आपको पहले बताया था कि पहला जो हम भेद देखते हैं, जो पहला हम डिफ्रेंसिएशन देखते हैं, वो ट्रेडिशनल और मॉडर्न का है, यानी कि परंपरागत और आधुनिक उपागमों का है। परंपरागत उपागम वे हैं जो माने, माना जाता है कि राजनीति विज्ञान के उद्भव के साथ मध्य युग तक जिन तरीकों से या जिन जिन अध्ययन पद्धतियों से राजनीति विज्ञान का अध्ययन किया जाता था, वे ट्रेडिशनल अप्रोचेस या परंपरावादी उपागम कहलाए और मॉडर्न अप्रोचेस वो अप्रोच रहे या वो उपागम रहे जो हम अठारहवीं शताब्दी में, सॉरी, बीसवीं शताब्दी से जिन उपागमों का उदय होता है, यानी कि ये वो उपागम हैं जो प्रथम विश्व युद्ध के आसपास विकसित हुए थे। These are those approaches which evolved around the first world war. तो फ़र्स्ट वर्ल्ड वॉर से पहले या हम कहें मध्य युग तक जिन अध्ययन पद्धतियों का विकास हुआ उन्हें हम परंपरागत उपागम कहते हैं। The methods of study which were developed till medieval ages, they are called as traditional approaches. और जिन अध्ययन पद्धतियों का विकास प्रथम विश्व युद्ध के बाद हुआ उन्हें हम आधुनिक उपागम कहते हैं। And the approaches which were developed after the World War One are known as modern approaches. यहाँ पर एक सवाल ये भी उठता है कि अध्ययन पद्धति में ये बदलाव क्यों आया, क्यों हम इन्हें आधुनिक एवं परंपरागत के वर्गीकरण में बांटते हैं। The question here arises is why there is such a differentiation of approach, why there was a change in the methods of study, why certain are uh, certain approaches are seen as traditional and why certain approaches are seen as modern. देखिए, जो परंपरागत उपागम रहे या जो ट्रेडिशनल अप्रोचेस रहे उसमें हम एक बहुत ज़्यादा आदर्शात्मक या आइडियलिस्टिक अप्रोच, एक आदर्शात्मक तरीका देखते हैं चीज़ों को समझने का। जबकि जब हम या ये अगर हम कहें कि अध्ययन पद्धतियों में बदलाव की ज़रूरत क्यों महसूस हुई, उसके पीछे सबसे बड़ा कारण रहा कि प्रथम विश्व युद्ध एक ऐसा युद्ध था जिसने पूरी मानवता को और पूरे संसार को हिलाकर रख दिया और उस समय विश्व में एक वैचारिक क्रांति का दौर आया। उस समय के जितने भी जिन्हें आप कहें बुद्धिजीवी थे, उन्होंने सोचा कि यदि हम अपने अध्ययन द्वारा मानवता को ऐसी विभीषिका से बचा नहीं सकते तो हमारा अध्ययन निरर्थक है, सर्वथा निरर्थक है। हमें अपने अध्ययन द्वारा समाज की, राष्ट्रों की, देशों की समस्याओं का समाधान करना चाहिए। हमें उन चीज़ों पर गौर करना चाहिए जैसी समाज में दिखती हैं, जैसी समाज में होती हैं, बजाय इसके कि हम ये बताते रहें कि चीज़ें कैसी होनी चाहिए। आदर्शों पर जोर देना अपनी जगह ठीक है, लेकिन आदर्शों के प्रति जिसे कहते हैं दीवानगी इतनी नहीं होनी चाहिए कि हम मानव समाज की या मानव जीवन की वास्तविकताओं को ही अनदेखा करने लग जाएं। इसलिए अध्ययन पद्धतियों में एक बदलाव, एक क्रांति की आवश्यकता महसूस की गई। और आप सब जानते हैं कि प्रथम विश्व युद्ध के बाद 20 वर्ष के अंतराल में ही द्वितीय विश्व युद्ध शुरू हो गया था, जो उससे ज़्यादा विनाशकारी सिद्ध हुआ। तो इन दो महायुद्धों ने दुनिया को इस कदर बदला कि वैचारिक क्रांति आई, सामाजिक क्रांति आई, औद्योगिक क्रांति आई, हर क्षेत्र में क्रांति आई। और उसी क्रांति का नतीजा ये रहा कि अध्ययन पद्धतियों में हम समाज विज्ञान की सभी शाखाओं में एक बड़ा बदलाव देखते हैं। So if we have to answer this question, why there was a change in approaches, in the methods of study, then we will have to go back into the history and we will find that, uh, 20th century was one which shook the humankind by two consecutive wars, two consecutive world wars. When World War I happened, it came as a clarion call for intellectuals around the globe. They began to wonder what went wrong with their methods of study, and if whatever they are teaching, whatever they are learning, could not save humanity from the scourge of war, then such study is definitely not relevant for humanity. The study or whatever teaching learning is happening, it must contribute to the welfare of the society, to the welfare of the country, and to the welfare of the world at, at a, on a very large scale. So we need to be more, um, receptive or more aware of how things are taking place, how politics is taking place, rather than prescribing abstract ideas or ideals on how things should be. However, we cannot deny the importance of ideals, but it was equally important to lay emphasis on the hard realities that human beings are facing.
And when we say that there was a shift from traditional to modern, it is actually a shift from ideal, uh, concepts to human, uh, to, uh, to the study of actual human problems. जब हम बात करते हैं कि अध्ययन पद्धतियाँ परंपरागत, अ, उपागम से आधुनिक उपागम की तरफ बदल रही हैं या उस तरफ आ रही हैं, तो हम वास्तव में उस बदलाव की बात कर रहे हैं जहाँ पर आदर्शात्मक अध्ययन से ज़्यादा जोर वास्तविक अध्ययन पर दिया जा रहा है, जहाँ पर एम्फेसिस या जहाँ पर जोर दिया जा रहा है कि मानव स-, समाज की प्रॉब्लम्स को या समस्याओं को सुलझाने के लिए समाज, अ, समाज विज्ञान की सभी शाखाओं को प्रयासरत होना चाहिए। So it was basically, you can say, it was basically an effort to solve the human problems, the hard, hard realities of human life, rather than prescribing abstract moral values in human societies or in human lives. So this was the change that basically took place when we say that, um, uh, uh, the 20th century saw, uh, the turn from traditional approaches to modern approaches. तो जब हम बात करते हैं कि 20वीं शताब्दी में ये बदलाव आया कि हम परम, अ, तो जो 20वीं शताब्दी का बदलाव है वो यही है कि परंपरागत तरीकों को, आदर्शात्मक तरीकों को त्याग कर हमने वास्तविक और प्रैक्टिकल तरीकों से देखना, सोचना, समझना, पढ़ना, पढ़ाना शुरू किया। So, uh, we will continue in our next video. Thanks for watching.